हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाएं। आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। और जो भी विद्यार्थी मेरे साथ जुड़ रहे हैं मैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि आपको काफ़ी इंटरेस्ट होने वाला है इसमें। rrc group D के लिए कुछ खास चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं, जहां पर इससे बाहर भी कुछ नहीं जाएगा। मेरे साथ मेरे नए फाउंडेशन बैच में अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर जुड़ें, आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है, है ना। तो एसएससी एग्जाम पर आपको जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर आपको जाना है, 24 महीने का आपको बैच लेना है और Sahil ten as a code लगाकर आपको मेरे साथ में जुड़ना है मेरे दोस्तों। अब जैसे ही साहिल टेन कोड लगाकर जुड़ोगे, अप्लाई कर देना, डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, क्रेडिट पॉइंट को अपने रिडीम कर लेना, सारी चीज़ें सेट हो जाएंगी। Sahil ten as a code लगाकर आप Unacademy पर जुड़िए मेरे साथ और आपको एक प्रॉपर तरीके से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं हर एक कैटेगरी में। मेरे साथ रात को आठ बजे अगर आप मॉक टेस्ट लगा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, जो लोग नहीं लगा रहे हैं वो ज़रूर लगाएं, मज़ा आएगा इसमें भी, आपको पूरी रैंक वैंक सब आती है और साथ के साथ आपको सिंपल इंटरेस्ट का टेस्ट भी देखने को मिलेगा। अभी होमवर्क का क्वेश्चन था, क्या होगा भाई, देखिए आंसर देखिए, तो यहाँ हम कहते हैं सर थ्री माइनस का सिक्स आ रहा है तो ये मॉड आ रहा है और मॉड हमेशा क्या देता है, आपकी नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव कर देता है, यानी कि आपका जो हमेशा देगा वो प्लस का तीन देता है, हमेशा प्लस थ्री आंसर आएगा। ठीक है, दो सहभागियां एम और एन ने कार खरीदी, एम बतौर हिस्से के तौर पर कार की लागत के तीन बटे सात का भुगतान करता है, एम ने बतौर अपने हिस्से के हिस्से कार की लागत के तीन बटे सात का भुगतान करता है, तो सात एम इतना भुगतान करता है और एम ने एन की तुलना में इतने कम दिए, तो एन कितना देगा, चार देगा, क्योंकि टोटल सात है, ये एम का हिस्सा है, ये एन का है, तो एम ने एन की तुलना में इतने रुपए कम दिए, तो एक रेशो बराबर इकतीस हजार पांच सौ चालीस, तो कार की लागत कितनी होगी, इकतीस हजार पांच सौ चालीस इंटू सात। तो यहाँ हम देख सकते हैं सात चौके अट्ठाईस, कैरी आया दो, सात पंजे पैंतीस और दो सैंतीस, सात एकम सात और तीन दस, सात तिया इक्कीस और एक बाईस। तो आंसर क्या निकल कर आ रहा है सर, बाईस जीरो अठहत्तर जीरो। एक वृत्त आपको दे रखा है जिसका क्षेत्रफल वृत्त के क्षेत्रफल का पांच बटे अठारह है। अब पांच बटे अठारह है, ये आप समझदार हो आप सब लोग, मुझे इसलिए बताना पड़ रहा है कि सर ये वृत्त के क्षेत्रफल का पांच बटे अठारह है, यानी कि सर एक्स का मान क्या होगा।
तो जो ये x है उसका मान आपको निकालना है। अब यहाँ जो मेरा भाग होगा ये ये मैं जानता हूं कि अगर ये मान लीजिए कि आपका ये एंगल थीटा है तो ये हो जाएगा sir theta pi r square बटे, सॉरी हाँ एरिया ही है ना, थीटा पाई आर स्क्वायर बटे तीन सौ साठ, अठारह दूनी छत्तीस, बीस पंजे सौ, तो सौ डिग्री आपका राइट आंसर आ जाएगा। उस एरिया का सौ डिग्री हिस्सा है ये, क्योंकि ये x आपसे पूछा गया है तो ये x मतलब डिग्री ही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम करेंगे। और ये सर आपने ऐसे कैसे कह दिया कि टोटल क्षेत्रफल क्या है, क्योंकि टोटल क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर ही तो होगा, तो उसी के रेस्पेक्ट में बात की जा रही है, राइट। अब ये देखिएगा यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो नौ और पाँच चौदह, चौके छप्पन, तो ये हो जाएगा सर माइनस का फिफ्टी सिक्स। अब यहाँ डिवाइडेड है और यहाँ दे रखा है सर आठ माइनस का अट्ठाईस प्लस का तिरपन, इसको मैं सॉल्व करूंगा तो तिरपन और आठ इकसठ, इकसठ में से अट्ठाईस चले गए तो कितना हो जाएगा, ग्यारह में से आठ गया तो तीन, थर्टी थ्री। ओह क्या है ये, तो मैं ये देख लेता हूं पहले तो कि यहाँ क्या चक्कर है सर। अट्ठाईस और ये हो जाएगा आठ माइनस का अट्ठाईस प्लस का तिरपन, तिरपन और आठ कितना हो गया, sixty one minus twenty eight, plus है क्या डिवाइडेड बाई है, सिक्सटी वन माइनस ट्वेंटी एट कितना आ रहा है, सिक्सटी वन माइनस ट्वेंटी एट करेंगे तो थर्टी थ्री आ रहा है, ठीक है। अब यहां से कितना बना था सर, अच्छा पहले पहले माइनस होगा, गुणा होगा पहले और फिर होगा प्लस का नाइन, तो ये हो गया माइनस का ग्यारह। अब आई बात समझ में, तो ये कितना आ गया माइनस का तीन, ऑप्शन नंबर बी माइनस का थ्री। पहले मल्टीपल होगा बताओ, हमने सोचा छोटा ब्रैकेट है, ठीक है। चलिए वो उसी के अंदर था। बॉस आज वो आ गया, पंद्रह अगस्त को किया था। चलिए thank you भाई, आ ही गया फाइनली बड़े संघर्ष के बाद। <laughs> देखिए 8.5 परसेंट दे रखा है, 8.5 परसेंट है, साधारण ब्याज है, वार्षिक ब्याज की दर पर छह वर्षों के लिए निवेशित दो हजार रुपए की राशि का कितना ब्याज होगा। यहाँ पर हम बात कहते हैं दो हजार रुपए की राशि है, छह वर्षों की बात कर रहे हैं, साढ़े आठ परसेंट यानी कि सत्रह बटे दो सौ, ठीक है। दो सौ से काटा मैंने इसको दस बार, तो सत्रह छह की एक सौ दो, एक हजार बीस रुपये ब्याज बन जाएगा। आपका आंसर आ गया। अगला प्रश्न करेंगे, समय शुरू करता हूं।
सर तीन दर्जन अमरूद नब्बे रुपए के हैं, यानी कि छत्तीस अमरूद कितना हो गया, नब्बे रुपए का हो गया। एक अमरूद कितने रुपए का हो गया सर? आ, एक अमरूद है ना सर, एक रुपए का कितना अमरूद आएगा? एक रुपए का आएगा छत्तीस बटे नब्बे अमरूद। दो सौ चालीस का कितना आएगा? नौ चौके छत्तीस, चौबीस चौके छियानवे, नाइन्टी सिक्स। नेक्स्ट, ए बी सी किसी खाली टंकी से जुड़े हुए हैं सर। दो पहले ए पहले दो पाइप चार घंटे और दस घंटे में टंकी को पूरा भर देते हैं और तीसरा पाइप छः घंटे में खाली कर देता है। तो यहाँ हमने टोटल मान लिया कितना, साठ हो गया, ये हो गया पंद्रह, ये हो गया कितना छः और ये हो गया सर माइनस का दस। तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए और टंकी आधी भरी हो, तीनों पाइपों को एक साथ खोल दें, इक्कीस में से दस गए तो ग्यारह, तो तीस बटे ग्यारह आपका राइट आंसर हो जाएगा। टंकी आधी भरी हुई है, ध्यान रखना, तो यानी कि साठ की तीस ही भरी हुई है और तीनों खोल दिए जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट, रेलगाड़ी पी और क्यू समांतर पटरियों पर एक ही दिशा में चलती हैं। ट्रेन पी ट्रेन क्यू को 60 सेकंड में पूरी तरह पार करती है। ट्रेन पी में मौजूद एक यात्री ट्रेन क्यू को 40 सेकंड में पार करता है। दोनों ट्रेन की चालों का जो अनुपात है तो उनकी लंबाइयों का अनुपात क्या होगा सर? तो क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है वो बड़ा ही प्यारा होने वाला है। अब वो प्यारा कैसे होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चन को करने से। तो हम यहाँ पर सिंपल सी बात कह रहे हैं कि जो ट्रेन पी की जो रफ्तार है वो दो है रेशो में और क्यू की रफ्तार है वो एक है।
ठीक है, रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी? अगर स्पीड की रिलेटिविटी अगर आप देखते हैं तो वह एक मीटर पर सेकंड मैंने मान ली, या कुछ भी मान लो, एक आ गया। अब ऐसा बोला जा रहा है सर P प्लस Q अब जब समांतर पटरियों पर चल रही हैं और P Q को 60 सेकंड में और ट्रेन P में मौजूदा एक यात्री ट्रेन Q को 40 सेकंड में, ठीक है, तो उनकी लंबाइयों का अनुपात। ऐसा दिमाग लगाता हूं कि जब एक दूसरे को पार कर रही है ना तो 60 सेकंड लग रहे हैं, दोनों की स्पीड का जो योग आ रहा है वो कितना आ जाएगा, योग आएगा क्या, समांतर पटरियों पर सेम डायरेक्शन में चल रही हैं तो अंतर आएगा एक, 60 सेकंड। यहाँ पर दोनों की जो लेंथ है आएगी, आएगी नहीं आएगी, हाँ। लेकिन अब मान लीजिए कि ट्रेन P में मौजूद एक यात्री, यानी कि Q की लेंथ आएगी अब यहाँ पर साठ चालीस सेकंड में, और स्पीड किसकी आएगी, दोनों की, ठीक है, वो भी एक ही रहने वाली है। ये बात समझ में आई आपको? ठीक है भाई, अब देखते हैं क्या होता है। ये तीन बटे दो आ गया, सॉल्व करने पर आंसर कितना आ रहा है, two L P plus two L Q बराबर three L Q, L Q बराबर टू एल पी, तो बस L P upon L Q कितना हो रहा है, एक बटे दो। बी आपका सही जवाब होगा। क्वेश्चन कैसा लगा डियर, जल्दी से बताओ क्वेश्चन कैसा लगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है। यहां केवल एल क्यू क्यों आया, क्योंकि पी में मौजूद एक यात्री, अब जिसमें यात्री बैठा होता है उसको लेंथ को नहीं लेते, लेंथ नहीं लेते, बाकी सब कुछ वही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट चलिए सर, आंसर आ रहा है 64, बहुत ही बढ़िया। एक घन की सभी भुजाओं का योग दे रखा है, अब घन में कितनी भुजाएं होती हैं ये बता दो बस। सर 12 होती हैं, ये ध्यान रखना। तो 12 भुजाओं का योग 48 है, तो एक भुजा कितनी आ जाएगी, 4 आ जाएगी, तो आयतन कितना हो जाएगा, 4 का क्यूब 64। नेक्स्ट, देखिए x की पावर बारह प्लस वन अपॉन x की पावर बारह बराबर आपका सात दे रखा है। X, x की पावर छत्तीस प्लस वन अपॉन x की पावर छत्तीस कितना होगा? हम जानते हैं कि ये ऐसे दिखने में ये ऐसा है, लेकिन है तो ये क्यूब वाला कंसेप्ट ही, यानी कि अगर ये शायद सात है तो पी क्यूब माइनस का थ्री पी, तो तीन सौ तैंतालीस माइनस का इक्कीस बनता है बॉस, तीन सौ बाईस। नेक्स्ट करिए, क्या बोला जा रहा है मेरे दोस्तों, देखिए x y z u v में से कौन सी सम संख्या है? X y z u और v क्रमिक संख्या है, z एक विषम संख्या है, एक ऑड नंबर है। अब देखो फर्क पड़ता है बॉस, मैं बोलता हूं कि निम्न में से कौन सी सम संख्या है। अब ये लगातार संख्याएं हैं सारी, ऐसा बोला जा रहा है। Z अगर ऑड नंबर है ना, तो हम ये कह सकते हैं कि कौन कौन सी सम है, और वह बिना दो के संभव नहीं है। हाँ, बिना आपके दूसरे स्टेटमेंट के आप बिल्कुल भी ये बयां नहीं कर पाएंगे कि आपके पास क्या है। तो यहां पर हम ये कह सकते हैं कि आपको किसकी जरूरत है, दो आपका ऑड है, तो यहां पर आप दोनों से ही पता लगा सकते हैं, both one and two are together sufficient, दोनों ही जरूरत पड़ेगी आपको, ठीक है। इससे आप कैसे पता चलाएंगे, आपका जो x होगा वो क्या हो जाएगा, अगर z आपका ऑड है तो x आपका क्या हो जाएगा, y आपका इवन होगा, x भी आपका ऑड होगा, और u आपका इवन होगा और v आपका ऑड होगा। तो ये पूरी कहानी आपके सामने मैंने इस तरह से लिख दी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, टाइम्स अप। एक बटे दो, तीन बटे पांच। अब डायरेक्टली भी देख सकते हो कि ये पचास परसेंट आ गया, ये साठ परसेंट आ गया, ये अट्ठाईस पॉइंट छप्पन परसेंट आ गया, ये कितना हो गया एट्टी थ्री परसेंटेज। सबसे छोटी भिन्न क्या है, दो बटे सात। नेक्स्ट, धारा के विपरीत दिशा में चल रही एक नाव को एक दूरी तय करने में आठ घंटे अड़तालीस मिनट का समय लगता है, जबकि धारा की दिशा में आरंभ बिंदु को लौटने में चार घंटे का समय लगता है। शांत जल में नाव की चाल और धारा की चाल का अनुपात बताइए। धारा के विपरीत दिशा में चल रही एक नाव को एक दूरी तय करने में आठ घंटे अड़तालीस मिनट का समय लगता है। आठ घंटे अड़तालीस मिनट का समय लगता है, जबकि धारा की दिशा में चार घंटे का समय लगता है। साफ साफ सी बात है, यहां पर आपका v प्लस यू ऊपर ले लो चाहे तो, और v माइनस यू नीचे ले लो, दूरी वही है। यानी कि अब जो समय ज्यादा है वो ऊपर आएगा, क्योंकि आठ घंटे अड़तालीस मिनट है और ये चार घंटे। तो यहां हम ये कह सकते हैं कि v प्लस यू और v माइनस यू, बारह चौके अड़तालीस, बारह पंजे साठ, चौवालीस बटे बीस। तो ये कितना हो गया, चार से काटा मैंने ग्यारह बार और चार से काटा मैंने पांच बार। योगांतर अनुपात लगा दूंगा, v और u का रेशो निकालना होगा ना, तो इसको इसमें जोड़ूंगा और इसको इसमें से घटा दूंगा। आठ अनुपात तीन आंसर आ जाएगा फिर सी। नेक्स्ट, X बराबर आपका क्या है, x बराबर आपका टू प्लस रूट थ्री है, ठीक है। आपसे बोला जा रहा है कि सर इसकी वैल्यू आप बताइए। अब जब x बराबर आपसे बोल दिया कि टू प्लस रूट थ्री है और अब आपको इसकी वैल्यू निकालनी है कि क्या होगी, तो जरा उस पर हम ध्यान फरमाते हैं और देखते हैं कि क्या क्या हो सकती है। मैं ये कहूंगा कि टू एक्स क्या हो जाएगा, क्योंकि हमारे को टू एक्स का ही अंडर रूट निकालना है, तो चार प्लस दो रूट तीन नहीं हो जाएगा क्या? और क्या आपको इसका अंडर रूट नहीं समझ में आ रहा है क्या कि सर ये तो बन गया ना साफ साफ कि रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर ही तो है ये, तो बस यानी कि रूट थ्री प्लस वन यहाँ आ गया, क्योंकि ये इसका अंडर रूट ले लोगे तो यही आएगा। अब इसका ऊपर लेके जाओगे तो कितना होगा, रूट थ्री माइनस वन तो ऊपर आएगा ही आएगा क्योंकि कॉन्जुगेट है, नीचे, नीचे, नीचे लेकिन दो आएगा, A square minus B square. अब सॉल्व करते हैं तो कितना निकल कर आ रहा है, टू रूट थ्री प्लस का two plus root three minus का वन बटे दो, तो ये हो गया sir three root three plus का वन बटे दो, कहाँ है ये रहा, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आया, ठीक है। अब जिन्होंने ए निकाला है ना उनके लिए वो खुद आराम से सोचें कि भाई गलती ऐसी क्यों करते हो तुम भाई। आपकी गलती मैं बता देता हूं, आपने सोचा कि सर ये रूट तीन प्लस वन हो गया, ये रूट तीन माइनस वन हो जाएगा और जोड़ दिया। नहीं नहीं भाई साहब, इसका कॉन्जुगेट अगर आप निकालोगे रूट तीन प्लस वन का तो रूट तीन माइनस वन ऊपर नीचे गुणा होगा, और नीचे देखो A square minus B square एक थोड़ी आ रहा है, दो आ रहा है, तो दो लेना पड़ेगा, है ना डियर। समझ में आ गई ना गलती? बस यही जरूरी चीज होती है, यही यहां पेपर में ना हो बस गलती यहां हो जाए। नेक्स्ट, एक वृत्त की त्रिज्या में, एक वृत्त की त्रिज्या में एक सेंटीमीटर की वृद्धि होने पर उसके क्षेत्रफलों में 22 सेंटीमीटर स्क्वायर की वृद्धि हो जाती है। यानी कि मैं साफ साफ बोलूंगा कि पाई आर प्लस वन का whole square minus pi R square बराबर 22। अब यहां सिंपल सी बात है, बाईस बटे सात A plus B A minus B.
बाईस से बाईस कट गया, आर से आर कट गया, यानी कि टू आर प्लस वन बराबर सेवन, टू आर बराबर छः, आर बराबर तीन। ओ सात आएगा क्या? तुम सात देते हो ना, मेरे को ऐसा लगने लग जाता है कि पता नहीं हमने गलत कर दिया क्या, और फिर भी गलती कर रहे हो बराबर। तीन आएगा ना भाई आंसर, सॉल्व क्यों नहीं कर रहे हो? नेक्स्ट, पिता और पुत्र की आयु का अंतर दे रखा है सर, फादर और सन की जो आयु है उसका डिफरेंस दे रखा है चौबीस। दो साल पहले पिता की आयु पुत्र की आयु से दुगनी थी, तो दो साल पहले पिताजी की आयु पुत्र की आयु से कितनी थी? दुगनी थी। तो उनका जो अनुपात है वो दो अनुपात एक है, दो साल पहले का है, तो एक जो आ रहा है वह कितनी, किसके बराबर होगा? अंतर तो सेम ही रहता है हमेशा, तो यानी कि ये अड़तालीस साल हो गया पिताजी और चौबीस साल का लड़का हो गया, तो वर्तमान आयु कितनी होगी? दो साल पहले की बात है तो वर्तमान आयु होगी पचास, है ना? क्या गड़बड़ हो गई? पिता और पुत्र की आयु का अंतर ये है, दो साल पहले अनुपात दे रखा है, तो मैंने कहा भाई एक रेशो बराबर अपना चौबीस है, अड़तालीस पचास होगा भाई, छियालीस कैसे दे रहे हो तुम लोग? कोई गड़बड़ तो नहीं है? दो साल पहले दुग, से दुगनी थी ना, ये दो साल पहले का ही तो है, छियालीस कैसे आएगा है भाई? छियालीस आएगा पचास आएगा? अच्छा एक कह रहा बयालीस होगा, दो साल पहले। अच्छा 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 अच्छा, my mistake, my mistake.
दो साल पहले पिताजी की आयु अलग से दे रखा है ना, और पुत्र की वर्तमान आयु, ऐसी बात है। तो ये वाली बात है, यहां हम ये कह सकते हैं कि जो बेटा है वो एक्स साल का है और आ, पिताजी कितने साल के हैं, एक्स प्लस चौबीस साल के, ये आप कह सकते हो। इक्वेशन से कर लीजिए। दो साल पहले पिताजी की आयु यानी कि एक्स प्लस बाईस पुत्र की वर्त पुत्र की वर्तमान आयु के दुगने के बराबर है, एक्स बराबर आ गया ग्यारह, तो पिता की वर्तमान आयु कितनी है, चौबीस प्लस ग्यारह, ठीक है ना। अब तो क्या को एक्स बराबर बाईस आएगा, तो बाईस प्लस चौबीस छियालीस आंसर आ रहा है भाई, तो फोर्टी सिक्स होगा आंसर, डी आएगा भाई, है ना। यहाँ एक लॉजिक है, हाँ यहाँ लॉजिक लिखा हुआ है, उस पर ध्यान दो कि दो वर्ष पहले पिताजी की आयु लेनी है केवल, पुत्र की वर्तमान लेनी है लेकिन, है ना, तो ये उसी वजह से ऐसा हुआ, वरना डायरेक्टली हो जाता। नेक्स्ट देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, कॉट 90 माइनस थीटा, तो ये हो जाएगा अपना कितना, टेन थीटा, क्योंकि कौन से क्वाड्रेंट में, पहले में। साइन 180 माइनस थीटा, ये कितना होगा, साइन थीटा, क्योंकि उसी के क्वाड्रेंट में आ रहा है दूसरे में। सेक 360 माइनस थीटा, सेक थीटा ही रहेगा क्योंकि उसी के क्वाड्रेंट में आ रहा है। टेन 180 प्लस थीटा उसी के क्वाड्रेंट में है, सेक माइनस थीटा उसी के क्वाड्रेंट में, और ये साइन थीटा, सब कट गए, वन आंसर आ गया। हाँ माइनस वन, क्यों, माइनस साइन थीटा होगा ना। चलिए आंसर आएगा माइनस का वन, क्यों, ये लास्ट में ये खेल गया, लास्ट में कौन खेला, वो साइन थीटा वाला कॉस थीटा खेल गया, बाकी सब ठीक था। नेक्स्ट एक दिन का कितना प्रतिशत 18 मिनट है? एक दिन में कितने मिनट होते हैं? 365 दिन होते हैं। हर दिन में, एक दिन में 24 घंटे होते हैं और 24 घंटे में 60 मिनट कर लो बस, तो इंटू सौ कर लो, तो छः तिया अठारह, तीन अट्ठे चौबीस, दस बटे आठ, पाँच बटे चार, एक पॉइंट पच्चीस, ऑप्शन नंबर बी। चलिए करिए, आइए फाइव एक्स स्क्वायर माइनस, अब ये ऐसा होता है देखो, तीस के ऐसे टुकड़े करो कि तेरह आ जाए, तीस के ऐसे टुकड़े करो कि तेरह आ जाए, तो दस और तीन आ गया ना, वाह यार। यानी कि सर कैसे करोगे आप सॉल्व? मैंने कहा अब ऐसा देखूंगा कि काम चल जाएगा अपना। Five x square minus three x y ले लो आप, प्लस माइनस दस x y plus six y square. अब क्या करेंगे देखिए, काम हो गया। यहां से अब ले लेते हैं एक्स, एक्स कॉमन ले लो, एक्स कॉमन लेती बन गया फाइव एक्स माइनस का थ्री वाई। यहां से भी आप क्या ले लो, माइनस माइनस कॉमन ले लो, है ना, माइनस टू वाई कॉमन ले लो, तो ये हो गया सर फाइव एक्स माइनस का थ्री वाई। दो फैक्टर बन रहे हैं, एक तो फाइव एक्स माइनस का थ्री वाई और दूसरा है एक्स माइनस टू वाई बराबर शून्य। तो एक्स और वाई का रेशो यहां कितना आ गया, तीन अनुपात पांच, और एक्स और वाई का रेशो यहां कितना आ गया, दो अनुपात एक। ऑप्शन नंबर सी क्लियर है। चलिए नेक्स्ट, छब्बीस हजार रुपए को इस प्रकार दो राशियों में विभाजित किया जाता है कि एक भाग पर दस परसेंट की दर से पांच साल का साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर नौ परसेंट की दर से छह साल का साधारण ब्याज, यानी कि P1 one इंटू पचास परसेंट बराबर P2 two into चौवन परसेंट बराबर है। तो P1 और P2 का जो रेशो होगा वो होगा सत्ताईस पच्चीस। टोटल कितना आ रहा है ये? बावन। बावन बराबर छब्बीस हजार, एक बराबर पांच सौ। ठीक है, तो दस परसेंट की दर से पांच साल के लिए निवेशित राशि बता दो सर। दस परसेंट, अच्छा ये बताना है, बारह हजार पांच सौ डी। क्लियर है भाई, मजा आ गया। ये होमवर्क है आपका, सत्रहवां क्वेश्चन, अठारहवां, उन्नीसवां और बीसवां। कैसा लग रहा है सेट आपको, ये भी आप मुझे राय बताएं, और काफी मजा आ रहा होगा इतनी मैं आशा करता हूं। पेपर यहीं से ही आएगा, ऐसा ही आएगा, आप निश्चिंत रहें। मैं उस तरह का अध्यापक हूं जो आपको पेपर पास कराने के लिए मदद कर रहा है और वो पूरी कर रहा है, और वो सबसे बड़ी मदद है। पेपर में क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएंगे, मैंने पहले भी बोला है, और जो भी मैं आपको मटेरियल प्रोवाइड करा रहा हूं आप उससे प्रैक्टिस करते रहें। रात को आठ बजे मॉक टेस्ट लगाएं, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती सिलेक्शन लेने से। तो बस साढ़े छह बजे टेस्ट जरूर दें, सुबह ग्यारह बजे थ्योरी पढ़ा रहा हूं, रात को आठ बजे मॉक टेस्ट चलता है, लगातार दें इनको। कुछ दिन लगेगा यार, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, वो नहीं आने में भी तो सबसे बड़ी जीत है तुम लोगों की। जी हाँ, और साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है Unacademy पर। अगर आप मेरे साथ सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप मेरे साथ सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी एक साथ करेंगे, क्योंकि पढ़ना सबके लिए है, क्योंकि एग्जाम की तैयारी के लिए अलग-अलग पढ़ाई नहीं होती है। एसएससी एग्जाम पर जाएंगे, गेट सब्सक्रिप्शन पर चले जाएंगे, चौबीस महीने का बैच ले लेंगे और Sahil ten as a code लगा देंगे। अब जैसी साहिल टेन लगाओगे अप्लाई कर देना, प्रोसीड टू पेपर चले जाना, प्रोसीड टू पेपर जाकर साहिल टेन कोड लगाकर पॉइंट्स को रिडीम कर लेना, सारे काम हो जाएंगे। Raise hand feature, ask doubt feature सब कुछ मिलेगा बाया साहिल टेन कोड। ठीक है my dear, ये टेलीग्राम है, यहाँ पर आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हैं। Sahil sir support. Thank you so much. Like करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, thank you for watching. और उम्मीद करता हूँ कि आपको मज़ा आ गया होगा। हर एक सेशन में ऐसे ही मज़ा आता रहेगा। शाम को साढ़े छः बजे टेस्ट जरूर दीजिए, रात को आठ बजे मॉक टेस्ट लगाइए और पाँच बजे फाउंडेशन पढ़िए। All the very best, take care.